केलस्यम की आवश्चिकता हर उम्र के अभियक्तिव के लिव earlier 그냥 के लिए जरूरी होती है यहीं में केलस्यम की कमी होती है फॉर्डियों से समन्नि कई तरह की प्रॉब्लम होने लगती हैं इसी तरह की प्रॉब्प्लम को खतम करने के लिए आज वांज हम बोन्टौन टिब ग्रेनडल के बारे में बात करेंगे, बारे साइडश साइड नवास के बात करेंगे, नमस्कार दोस्तों मैं डौक्टर प्रकाइशा कियो और आप देख रहा ही डौक्टर स्मार्ट कि अलुअर बपको बॉन्टोन एक्टिब ग्रेनवल एक हरवल यूनिक कॉम्पेजिशन हेल्फ ड्रिंग है जो ना किवल हड्डियों की रासानिक संरशना को बनाता है बलकि केल्सियम की पूर्थी करके जोड़े एवाम हड्डियों को मजबूत करता है यह चोटों बच्चों से लेकर बड़ों की करते हैं इसकी फेकिंग की बात करने यह दरा इसके कंपणी के बारे में बात कर लेते हैं तो ये बासू हेल्थ मेरसे हहड suffer हर्वल बात करें तो हजोड होता है इसमें 0.60% सताबरी होता है इसमें 0.50% अजबिगंदा होता है इसमें 0.40% निरगुंडी होता है इसमें 0.40% अरजुन होता है इसमें 0.25% कोच होता है 0.20% और इसमें सुद्ध गुगुल होता है इसमें 0.20% तो इस तरह से इसमें composition है तो यह सारे composition है यह पूरे हरवल प्रोडक्ट है हरवल composition है इसमें आप बच्चों को दें यह फिर आप बड़ों को दें यह खुद भी लें यह तो इसमें किसी भी तरह के कोई side effect नहीं होते हैं आप बेज़िज़क इस product का यूज कर सकते हैं चली इसकी packing की बात कर लेते हैं तो इसकी packing काफी अच्छी यह plastic packing में आता है और यह कांच की packing में नहीं है या बच्चे भी इसको ग्रा देते हैं या उपर रखा रहता है तो यह food ने का डर नहीं रहता है और बच्चे भी इसको निकालके दूर में मिलाकर इसको पी सकते है चलिए इसकी expiry manufacturing और MRP की बात और कर लेते हैं चलिए manufacturing की बात करें तो यह 9 2018 में बना हुआ जो मेरे पास में जो granules है और इसकी expiry की बात करें तो 8 2021 होती है इसकी तो काफी लंबा differences की expiry का चलिए इसकी MRP की बात करें तो यह 240 चालिस रुपे का डाइसोग्राम आता है इतने जादा महेंगा नहीं है और सबसे बड़ी बात तो यह है जो बच्चे टैबलेट नहीं ले पाते हैं यह फिर सीरप नहीं ले पाते हैं तो वो बच्चे और बड़े भी इसको ले सकते हैं इसका फ्लेवर इतना अच्छा चोकलेट फ्लेवर है जो कोई भी इस प्रोडक्ट को ले सकता है तो इस तरह से आप इस granules का यूज़ करके calcium की पूर्टिक कर सकते हैं चलिए सबसे पहले सकी uses के बारे में बात कर लेती हैं यह आपको किसी भी तरह की calcium की कमी उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हो आपको osteoporosis की problem होने मतल़ हड़ियां बुरबुरी हो जाती हैं कमजोर होने लगती हैं Osteoporosis कहते हैं उसमें आप इसका यूज कर सकते हो आपको जोड़ों में दर्द रहता है जॉइंट में दर्द रहता है उसमें आप इसका यूज कर सकते हो प्रेग्नेंसी में आप इसका यूज कर सकते हो क्योंकि इसमें केलसियम होता है तो आपको प्रेगनेंसे में कैलस्यन की आवश्रक्ता पड़ते हैं इसलिए प्रेगनेंसी में इसका यूद कर सकते हैं, मतलब जो किसी महला की है, अगर MC रुख जाती हैं तो आप उस समय भी इसका यूद relevant ऑड को जो बच्चों के केलसियम की कमी हो रही है उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं तो इस तरह से आपको लगता है कि परिवार में किसी भी को भी केलसियम की कमी है तो आप इसका यूज कर सकते हैं जो आपकी बच्चों को और आपको केलसियम की पूर्थी करके आपको एक्टिव रखेगा चलिए इसके doses के बारहें में बात करें तो अडेल्ट के लिए सुभी शाम दो चमश्ट दूद के साँथ में लेना है और यÁ港 की बात करें तो एक एक चमश्ट सुभी शाम दूद के साँथ में देना है तो इस तरह से आप ये granules को दे सकते हैं इसके side effect के बारे में और बात कर लेते हैं विएसे तो ये herbal product है इसके ज़्यादा कोई side effect होते नहीं है विए तो ही ने इस product कि弃दी याद आपको problem हो सकती है तो आपको pet fallने की problem हो सकती है पेट में gas बनने की problem हो सकती है तो इस तरह की normal side effect हो सकते हैं बैसे भी यादि आपको हड्डियों से संबंदित कोई प्रब्लम है या कैलसम से संबंदित कोई प्रब्लम है तो आप इस granules का बेज जज़क यूज़ कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे हैं यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर से संपर्क जरूर कर ले हैं बैसे भी ब मेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हैसे संबंदित वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें